Param Shanti. आज हम Science and spirituality के बीच में जो क्या संबंध है, मतलब दोनों एक दूसरे से कैसे जुड़ा हुआ है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और जो ये जो समय चल रहा है इसको संगम युग संगम युग बोलते हैं, क्योंकि ये जो समय है इसमें आध्यात्म और विज्ञान के मिलन हुआ है और ये बापूजी के ज्ञान में इस बात की प्रमाण दिया गया है। तो आध्यात्म और विज्ञान विज्ञान की तो देखा जाए तो विज्ञान ये सौ साल में ज़्यादा ही डेवलपमेंट हुआ, लेकिन आध्यात्म तो कब से चल रहा है। तो जैसे हमारे वेद पुराण शास्त्र ये सारे में आध्यात्म की चर्चा है। और बापूजी के जो ज्ञान अभी जो धरती के ऊपर आया है, ये ज्ञान दोनों को जोड़ा है, विज्ञान को और आध्यात्म को जोड़ा है। इस बात को हम जब समझ लेंगे तो हमारे बुद्धि का विकास होगा और हमारे बुद्धि निश्चय बुद्धि हो जाएगा। तो आज हम ये दोनों ज्ञान और आध्यात्म को समझेंगे और दोनों का जो संबंध या संगम, दोनों का मिलन को अंतर्मन से अनुभव करेंगे। तो बापूजी के हिसाब से ज्ञान जैसा पवित्र इस सृष्टि में कुछ भी नहीं है। ज्ञान जो है, ज्ञान ही आपके अंदर की, हमारे सबके अंदर की जो तेज को, जो तत्वों को, परम तत्वों को जागृति करेगा ज्ञान ही। तो ये ज्ञान का महत्व बहुत है। जैसे किसी को कोई दिव्य अलौकिक अनुभूति होता है या कोई अलौकिक शक्ति उसके आत्मा में आ जाता है, तो बहुत सारे आत्माओं में ये दिखता है, जिसको संसार गुरु या भगवान मान लेते हैं और उनके शरण ले लेते हैं। तो लेकिन उसके पीछे क्या विज्ञान है, ये जो घटनाएं घटता है इसके पीछे क्या विज्ञान है, बापूजी के ज्ञान में है। जिसको हम चमत्कार कहते हैं वो विज्ञान है। और बापूजी उस ज्ञान को जो समझाए हैं उसको परम विज्ञान बोल सकते हैं। तो अभी थोड़ा जो विज्ञान हम यहाँ पर दोनों चर्चा करेंगे, विज्ञान और आध्यात्म दोनों को कोरिलेट करते रहेंगे। तो हम जो स्थूल दुनिया में जो चीज़ें देखते हैं वो आध्यात्म में उसका क्या महत्व है, और आध्यात्म में हम जो चीज़ों की जो जिस जो बातें करते हैं वो विज्ञान में क्या महत्व है, ये दोनों कैसे एक दूसरे से रिलेट करते हैं। अभी हम जैसे स्थूल दुनिया की बात करते हैं तो विज्ञान का बहुत प्रभाव है। हम विज्ञान को बहुत अपने जीवन में अनुभव कर रहे हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि पढ़ते भी हैं कि धरती सूरज के चारों तरफ घूमता है और अपने एक्सिस के चारों तरफ भी घूम रहा है। तो विज्ञान ने उसका जो स्पीड को मेजर किया तो तीस किलोमीटर पर सेकेंड है, जो धरती जो घूम रहा है सूरज के चारों तरफ इतने स्पीड से घूम रहा है। ये बात की पुष्टि विज्ञान कर रहा है, ये स्कूल के बच्चे भी पढ़ते हैं। लेकिन इस बात को हम तो धरती के ऊपर कभी अनुभव ही नहीं कर पाते हैं। ये तो विज्ञान ने बताया, लेकिन हमने तो कभी अनुभव नहीं किया। किसी ने कोई अनुभव किया है क्या जो हम घूम रहे हैं? हम किसी जगह पे बैठे हुए हैं तो हमें लग रहा है कि हम स्थिर हैं, लेकिन विज्ञान के हिसाब से हम घूम रहे हैं। लेकिन हमने कभी विज्ञान को नहीं पूछा कि विज्ञान ने जो बोल रहा है वो सही है कि गलत है, उसने कैसे नापा और उसने जो मेजरमेंट भी किया इस गति का और स्पीड का, उसमें कितना एक्यूरेसी है। लेकिन हम इसको मान लिया, तो हम इसको मान लिया, लेकिन विज्ञान बोल रहा है कि ये हम स्थिर नहीं है, लेकिन हम मान रहे हैं हम स्थिर हैं, एक जगह पे बैठे हैं और हम ज़मीन खरीद लेते हैं और परमानेंट होने के लिए यहाँ घर भी बना लेते हैं। तो इसका मतलब है कि ये भी एक बड़ा इल्यूजन है और विज्ञान को भी ये इल्यूजन पता है कि विज्ञान भी इस इल्यूजन को प्रूव कर रहा है। जैसे हम टाइम स्पेस में हमारा पोजीशन स्थिर नहीं है, लेकिन हम अपने आप को मान रहे हैं कि हम इस धरती के ऊपर परमानेंट है, स्थिर है। आज किसी को आत्मा के बारे में बताया जाता है, हम उसको आत्मा आत्मा के ज्ञान के बारे में बताएं या हम बताएं कि आत्मा के बारे में बताएं, तो वो हमें उसका प्रूफ मांगने लग जाता है, क्योंकि आत्मा को कोई डायरेक्टली ना देख सकता है ना अनुभव कर सकता है। तो ये भगवत गीता में भी बताया गया है। तो आत्मा सूक्ष्माति सूक्ष्म है, इसको हम बोलेंगे तो इनडिविजिबल कॉन्शसनेस, माने इससे सूक्ष्म और कुछ है ही नहीं है। तो बापूजी के ज्ञान में हम इसको बोलते हैं परम चैतन्य, और उस शब्द जो उच्चारण करते हैं <clears throat> परम शांति, <clears throat> बेहद की परम शांति, ये इस जो इंडिविजुअल कॉन्शसनेस, जो सूक्ष्म कॉन्शसनेस को समझाता है। लेकिन हम किसी को बोलेंगे कि dark energy, dark matter, god particle, gravitation, quantum physics, quantum world, higher dimension, ये सब के लिए मतलब स्वीकार कर लेंगे, these are acceptable, ये शब्द सब सबके लिए स्वीकारनीय है, क्योंकि ये विज्ञान के शब्द है। <clears throat> इसका कारण है कि विज्ञान इस समय हमारे जीवन के एक अभिन्न अंग है, जबकि कोई भी इस धरती के ऊपर ना dark energy, dark matter, gravitation, quantum world को ना डायरेक्टली अनुभव किया है ना देखा है, लेकिन हम मान लेते हैं <clears throat> ये सब की सत्ता है, लेकिन आत्मा की सत्ता को मानने के लिए हम प्रूफ मांगते हैं।
ये जो परम आध्यात्मिक ज्ञान है, जो बापूजी ने जो ज्ञान दिया उसको परम आध्यात्म ज्ञान बोलेंगे। जो शब्द हम व्यवहार करते हैं वो क्या है? आत्मा, परमात्मा, ये सब आध्यात्म की शब्द है। आत्मा, परमात्मा, कर्म बंधन, योग, नष्ट महास्मृति लब्धा, संकल्प शक्ति। तो जो ज्ञान में है, जो बेहद की ज्ञान में है, वो पूरा सृष्टि को इन शब्दों से समझता है। लेकिन विज्ञान सृष्टि को समझने के लिए जो शब्द प्रयोग करता है वो है quantum mechanics, photon, god particle, big bang, gravitational forces. तो वो विज्ञान इस शब्द के माध्यम से सृष्टि को समझ रहा है। तो आध्यात्म और विज्ञान की खोज एक ही है। एक अंदर की रास्ता पकड़ा है, एक बाहर की रास्ता पकड़ा है। बाहर की रास्ता बहुत बड़ा है, अंदर शॉर्टकट है जो बापूजी ने बताए हैं। तो मंजिल तो एक है लेकिन रास्ता अलग है। तो आध्यात्म में हम जानना चाहते हैं परमात्मा कौन है, परम पिता कौन है, सर्वसत्ताधीश कौन है, कैसे काम करते हैं। और जो हमारे वेद पुराण है उसमें सृष्टि के इतिहास भूगोल है। तो आध्यात्मिक पथ में जो है उसको लगता है कि विज्ञान गलत राह पे है, लेकिन नहीं है, विज्ञान भी अपने राह पे चल रहा है। विज्ञान को लगता है कि आध्यात्मिक पथ गलत है, लेकिन आध्यात्मिक भी अपने रास्ते पे चल रहा है। तो <clears throat> दोनों के रास्ता अलग अलग है, दोनों की दृष्टिकोण अलग अलग है, दोनों के शब्द अलग अलग है। विज्ञान आध्यात्मिक पथ में चलने वालों को अंधविश्वासी समझते हैं, क्योंकि जो दिखता नहीं है उसको आध्यात्मिक आध्यात्मिक में पूर्ण सत्ताधीश मान के उसके शरण में जाने की बात करता है। आध्यात्म विश्वास और समर्पण की बात करता है, लेकिन विज्ञान यह सब की प्रूफ मांगता है। आध्यात्म एक परम अनंत अव्यक्त ऊर्जा को मन में सत्ता दिया हुआ है, जबकि विज्ञान उस ऊर्जा को अपने स्थूल साधन से नापना चाहता है। तो ये डिफरेंस है दोनों में। तो विज्ञान के महत्व बहुत है आज के समय में, क्योंकि आज विज्ञान के बिना इस धरती के ऊपर रहना कोई कल्पना भी नहीं कर सकता है। विज्ञान हमारे जीवन के अभिन्न अंग है। आप सोचिए, सारे जो इंटरनेट, मोबाइल, खाना बनाना, खाना पकाना, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस, ये सारे जो टेक्नोलॉजी जिसके ऊपर डेवलपमेंट है, ये सब विज्ञान की देन है। किसी को बोला जाए कि ये सब के बिना रहने के लिए तो वो सोच भी नहीं पाएगा। एक पल हम इलेक्ट्रिसिटी के बिना रह नहीं पाएंगे। जितने भी टेक्नोलॉजी हम देख रहे हैं, सारे technology, space technology, mobile technology, G P S technology, modern physics, इस सारे जो है क्वांटम फिजिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स की देन है।
जी पी एस जिसको हम अपने मोबाइल में सब रोज़ मराना ज़िंदगी में यूज़ करते हैं, मैं उसके बारे में जब एक जगह पे देखा पढ़ा कि जी पी एस सॉफ्टवेयर जब मोबाइल एप्लीकेशन मोबाइल एप्लीकेशन में लोड किया गया तो ये पहले पहले एग्जैक्ट पोजीशन कभी दे नहीं पाता था, मतलब गलत पोजीशन देने लगा। तो जब इसको रिसर्च किया गया कि ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्यों काम नहीं कर रहा है, तो जी पी एस जो उसमें जो लॉजिक था, जो इक्वेशन था, जो सॉफ्टवेयर इक्वेशन था, लॉजिक था, उसमें मॉडिफिकेशन किया गया। उसमें क्या मॉडिफिकेशन किया गया, जो उसमें एक जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, जो आइंस्टाइन के जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के कुछ इक्वेशंस उसमें ऐड किया गया, उसमें कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐड किया गया general theory of relativity Einstein की जो है, वो ऐड करने के बाद, वो करेक्शन करने के बाद ही जी पी एस एग्जैक्ट लोकेशन दिया धरती के ऊपर। इसका मतलब विज्ञान की भी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। ये बात को रियलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। यानी <clears throat> जो विज्ञान की जो अवदान, योगदान भी अतुलनीय है, जो इस बुद्धि को, बेहद की बुद्धि, जो सीमित बुद्धि को इतना बेहद की बुद्धि बनाने में, तो इसलिए अनगिनत साइंटिस्ट अपना जीवन सेक्रीफाइस किए हैं विज्ञान के लिए। और ऐसे देखा भी जाए तो विज्ञान भी व्यक्त में अव्यक्त को समझना चाहता है। ये जो क्वांटम फिजिक्स है ये अव्यक्त की बातें हैं, ये कोई क्लासिकल फिजिक्स नहीं है जो स्थूल चीज़ को ऑब्जर्व करना। तो ऐसे हम देखेंगे विज्ञान में एक ब्रांच है जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाले, इंजीनियरिंग वाले पढ़ते हैं, तो उसका जो बिहाइंड that, उसके पीछे जो विज्ञान है वो है सॉलिड स्टेट फिजिक्स। हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स को देखेंगे तो ये भी एक क्वांटम फिजिक्स की पार्ट ही बोलेंगे, क्योंकि सारे क्वांटम फेनोमेना होता है उसके अंदर। और ये जो चीज़ है, आज जो हम अपने चारों तरफ जितने भी चीज़ें देख रहे हैं, computer, mobile, internet, fibre optics, cloud, server, जो भी देखते हैं, उसमें जो हार्डवेयर है, पूरा चिप्स है, वो सॉलिड स्टेट फिजिक्स के ऊपर आधारित है। यानी विज्ञान को हम रोज़मर्रा जीवन में व्यवहार कर रहे हैं, इसलिए विज्ञान को सभी बिना अनुभव का भी मान लेते हैं। हम उसको डायरेक्ट नहीं देखें कि वो क्वांटम मैकेनिक्स कैसे काम करता है, कैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन कैसे एनर्जी एक्सचेंज कर रहे हैं, इतना फास्ट एनर्जी एक्सचेंज कर रहे हैं, विद इन माइक्रो सेकेंड्स में वो एनर्जी एक्सचेंज करके सारे एक्टिविटी करते हैं। लेकिन हम उसको मान लेते हैं क्योंकि हम यूज़ कर रहे हैं, हम व्यवहार में कर रहे हैं इस सारे चीज़, हमारे जो उसका एप्लीकेशन हम सब यूज़ कर रहे हैं।
तो <clears throat> मतलब विज्ञान अव्यक्त दुनिया को समझने में ज़रूर मदद करेगा। तो मनुष्य अपने चारों तरफ जो देख रहा है, जब वो सारे घटनाएं, इवेंट्स को अपने बुद्धि से समझने के लिए कोशिश करता है और उसका कारण उसको पता चल जाता है, तो वो विज्ञान बन जाता है। तो विज्ञान में हम देखेंगे कि मुख्यतः जो हम जो विज्ञान में डिफरेंट सब्जेक्ट्स है तो उसको हम डिवाइड करेंगे तो बेसिकली हम चार सब्जेक्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। एक है फिजिक्स, भौतिक विज्ञान, केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान, मैथमेटिक्स, वो तो कॉमन टॉपिक है, जनरल टॉपिक है, लेकिन that is a method to calculate, जो सांख्यिक नियम, संख्या को कैसे जोड़ते हैं वो मैथमेटिक्स है। और एक है बायोलॉजी, जो शरीर विज्ञान और या जीव विज्ञान, उद्भिद विज्ञान, वो सब बोल सकते हैं। तो बेसिकली ये चार में डिवीज़न हो जाता है जो स्कूल लेवल में पढ़ाया जाता है, और बाद में इसके एप्लीकेशंस के ऊपर मेडिकल साइंस, इंजीनियरिंग साइंस और भी डिफरेंट डिफरेंट सब ब्रांचेस निकलता है। बट ये सारे का बेसिस ये चार चार में डिवाइड कर सकते हैं। तो हम देखते हैं जो चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, वो मैथमेटिक्स हो, ये सारे जो हमारे प्रकृति को समझने की, जो प्रकृति में कौन सा नियम काम करना है, ये ये समझने की कोशिश करते हैं। तो ये जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स जो भी चीज़ है वो हमारा जो नेचर में कैसे फोर्सेस काम कर रहे हैं उसके ऊपर वो पढ़ाई करते हैं। <clears throat> और बायोलॉजी जो है वो हमारे मनुष्य शरीर और प्राणी के शरीर या पेड़ पौधे के शरीर में, पेड़ पौधे के शरीर में कैसे चेंजेस होता है, क्या काम होता है, तो वो सारे स्टडी करते हैं। तो ये सब यूनिवर्सल है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स जो नेचर में जो काम करता है, जैसे वो नियम काम करते हैं, वो हमारे शरीर में भी वही नियम काम करते हैं, क्योंकि हमारे शरीर भी जो है प्रकृति का एक पार्ट है। इसलिए ज्ञान में है जथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे। मेरा कहने का मतलब है कि latest take physics, chemistry, mathematics के जो नियम हैं वो प्रकृति में जैसे काम करता है, जो प्रकृति सृष्टि के शरीर है, वही नियम, वही फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स हमारे शरीर में भी काम कर रहे हैं, क्योंकि हमारा शरीर ये सृष्टि के शरीर का एक अंश है। तो ये सारे चीज़ों को हम धीरे धीरे अपने बुद्धि से थोड़ा व्याख्या करेंगे, थोड़ा एनालाइज करेंगे, तो हमारे बुद्धि निश्चय बुद्धि हो जाएगा। क्योंकि इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो आध्यात्म में हम जो बातें बता रहे हैं उसको हम डायरेक्टली अनुभव करना मुश्किल है, उसको हम विज्ञान से समझ सकते हैं। तो इससे बुद्धि निश्चय निश्चय बुद्धि होगा।
की परम शांति सोचो, बोलो परम शांति मिल जाएगी।
Join us daily for live meditation, ten P M to eleven P M on YouTube Live.
बेहद की परम Shanti सोचो, बोलो परम शांति मिल जाएगी।
Subscribe now. Website w w w dot paramshanti dot org. Email us anant at paramshanti dot org. Like, share, subscribe. Join today.
बेहद की परम शांति।